मुझमिन लिहे रहिभारीशम चारें हम टेस्टिंग हाइपोसिय कीक इसका रहे हैं बड़ो हम डिसकास का रहे हैं डिफेंस बिफिन टू पपोफ लेशन्य मीनच जि मिए हम एक एक जांपल को डिसकास करेंगे means को कि difference between two population means क्या है यह हम एक एक्जामपल को डिसकस करते हैं जिसको जिसमें बताएं कि अपने क्लियर करेंगे कि जब हमारे पाफ पॉपुलेशन को केस कौन से कि पॉपुलेशन हमारे पास क्या होगी पॉपुलेशन हमारे पास जी होगी नॉर्मल बोथ पॉपुलेशन और नॉर्मल होगी और सिग्मा हमारे पास क्या होगा नॉन होगा हम इस से तुपुलेशन को क्या करेंगे डिसकस करेंगे एक एक्जामपल पढ़ती हूं साथ में उनका डेटा लिखती जाती हूं फिर मैं सॉल करके बताती हूं कि आपने से कैसे करने कहते हैं रेंडम सांपल size size from a normal population with variants and give X bar is given, ठीक है, हमें, sample 1, उसका, sample size given, then, आपको, क्या given, variance given, जो क्या आपके पास 24 है, and x बार given, है 1 का जो क्या आपके पास 15 है, इसी तरह, a second sample of size, second sample size, उन्होंने questions में गिवन दे दिया, क्या आपके पास कहा है, 28 है, another normal population with variance, with variance, 18 and x bar 2 is given 13 test the hypothesis उन्होंने खुद गिवन देदी हैं कि आपने level of significance alpha 0.05 लेन है और hypothesis उन्होंने खुद गिवन देदी हैं तो मैं लिख देती हूं क्योंकि ये questions में ही आपको hypothesis गिवन और ये तमाम information तो वो hypothesis के है है हुद और अच आल्टरेटिव जो नहीं देए मुव 1-μुव 2-1-μुव 2 is equals to 0 नहीं देए और सेकंड जो नहीं देए है वह है मुव 1-μुव 2 is not equals to 0 ये hypothesis गिवन अब मेरे पर question के है random sample of size 36 from a normal population with variance 24 give x bar is equal to 15 a second sample of size 28 from another normal population with variance 80 give x bar 2 is equal to 13 test hypothesis let alpha is equal to 0.05 ये तमाम information आपको question में गिवन है आप hypothesis बनानी के तो आपको जरूरत नहीं है क्योंकि और हुद ही लिख दी है वो हमारे पास होता है level of significance तो level of significance जो student हमारे पास है वो भी आपको अल्रेडी क्या questions given दे दिया गया है कि आपके पस जो level of significance आपके पास के है 0.05 है इसी तरह third one जो हमारे पास आजाता है step वो आजाता है test statistics जिसमें हमने फार्मूला डिसाइड करना होता है test statistics अब देखें student हम यहां कौन सा फार्मूला दिख हमारे पास सिग्मा जो है वो नौन है हमें मालूम है तो हमारे पास जो फार्मूला आएगा वो क्या आजाएगा एक्सबारवाण एक्स बार स्कैसर वान माइनश ekसby कर टू heeft मीव और मसमीनशमयूर्ट्व टू और क्योंकि हमें सिग्मा नॉन है पता है तो हमारे पास क्या रहेगा सिग्मा उन स्क्विए एन 1 प्लस सिग्मा 2 स्क्वेर एंड 2 यह हमारे पास आजेगा जी फार्मूला जिसे हमने मालूम करने हैं नेक्स्ट हमारे पास जो आ जाता है फोर्थ नंबर पर वह आपके पास आजाता है critical region critical region student हम कैसे find करते हैं because we have the two-sided two-sided हमारे पास है critical region find करने के लिए के हमारे पास जहां क्या hypothesis बन रहे यह two-sided बन रहे तो हमने जो जी की value लेनी है वह हमारे पास क्या आजेगी two-sided के लिए हमारे पास जी आजेगी 1.96 आपके पास critical region आजेगा rejection region is this last five हमारे पास जो step होता है five step उसमें हमने करना होता है जी computation ठीक है आपने compute करना है values को अपने formulas में पूट करके तो मैं direct formula में values पूट करते हो x bar one मेरे पास कह है यहां गिवन है 15 ठीक है वो मेरे पास क्या गिवन है 15 x bar 2 मेरे पास क्या गिवन है 13 माइनस देखें म्यू 1 माइनस म्यू 2 किसके इकवल जीरो के सो मैंने जीरो लगा दिया सिग्मा वन स्क्वेर मेरे पक इसके इकवल है 24 के 24 and n1 हमारे पास का है 36 then plus sigma 2 हमारे पास क्या है 80 and 2 हमारे पास क्या है 28 जब आव इसे सॉल्व करोगे तो जो आपके पास वैल्यू जाएंगी वह आपके पास कहांगी जी इकवस्टू आपके पास जी आजएगा 1.06 अब हमने 6 जो हमारे पास तो 1.96 है थीक है हम पॉजितिव साइड ले रहे हैं वेस्ट बोसाइड प्रहा था मैनस 1.96 1.96 अब देखें आपके जो वैल्यूज है क्या वो कृटिकर रिजन में गिरी है से प्रेस्ट रिजन में गिर या आप देखें 1.08 बूलाइ कारी है से फ्रेस्ट रिजन में तो हम भी आप निखें के जी 1.06 वैलूज पॉल्स फॉल्स है पॉल्स हॉचिंग अशेप्तंस लिजेशटे अच नॉट accept H not and reject H1, okay, student हमारी values जो है वो इस areas में लाइ कारी है, जो कि आपके पास क्या होता है, acceptance region होता है, ठीक है, और critical region में आपकी values नहीं लाइ कारी है, तो यह हम क्या कारे हैं, ऐसे accept कारे है, यह student हमारे पास questions था, जिसमें हमारे पास both the populations are normal थी, and sigma is non, इंचला, next time, इस से related, मैं question करवाँगी, जिसमें आपके पास sigma non होगा, बड़ा मने उसमें compute करना पड़ेगा, x bar 1 and x bar 2, तो आप उसको कैसे solve करोगे, क्योंगे मैंने आपको एक situation बिताई थे, कि जब हमारे पास sigma सेम होता है, तो हम उस questions को कैसे solve करते हैं, कल इंचला, next lecture में वो discuss करेंगे, I hope true ने आपको मेरे लेक्चर पसंद आया हुआ, किसी किसम की confusion है, तो आप मुस्टे कमेंट्स में पूछ सकते हैं, तब तक के लिए, लाह आफिस,